आइए आगे बढ़ते हैं। त्वक शाखा पत्र मूलैश्च पुष्प फल रसादिभिः प्रत्यंग रूप कुर्वन्ति वृक्षाः सद्भिः समं सदा। अब यहाँ वृक्ष क्या क्या करते हैं उसके बारे में बता रहे हैं। वृक्षों की विशेषता अभी हमने दूसरे श्लोक में देखा, अब इस श्लोक में भी हम देखते हैं। वृक्षों की तुलना इस श्लोक में संतों के साथ किया गया है। संतों का स्वभाव जैसा होता है वैसा है वृक्षों का स्वभाव होता है। कैसे होता है ये इस श्लोक में बताया गया है। त्वक त्वक का मतलब होता है त्वचा, शाखा अर्थात वृक्ष की जो विभिन्न शाखाएं होती हैं, डालियां जिसको कहते हैं, पत्र, पत्र का तात्पर्य होता है पत्ता, मूल अर्थात उसके जड़, त्वक शाखा पत्र मूलैश्च, यह एक सामासिक पद है। समास को अलग करें। त्वक, त्वक शाखा पत्र मूल, ये अलग अलग चीजें हैं जो एक साथ इसमें जुड़ी हुई हैं। सभी में तृतीय विभक्ति लगी हुई है, सभी में तृतीय विभक्ति लगा दीजिए और साथ साथ च का योग कर दीजिए। इस तरह से यहाँ पर ये क्या होगा, द्वंद्व समास का एक उदाहरण है। पुष्प फल रसादि भी है। पुष्प, पुष्प अर्थात फूल या कुसुम, प्रसून, सुमन, ये पर्यायवाची हैं, ये आपको जानना चाहिए। फल और रस, वृक्षों से विभिन्न रस प्राप्त होते हैं जिनको हम गोंद के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा और भी तरह तरह से रस प्राप्त होते हैं। तो पुष्प फल रसादि भी प्रत्यंग रूप कुर्वन्ति, प्रति धन अंगैः धन उपकुर्वन्ति। प्रतिधन अंगैः, यहाँ पर यण स्वर संधि है, अंगैः धन उपकुर्वन्ति, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। वृक्षाः, वृक्ष शब्द है, प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। सद्भिः, सत शब्द है, इसमें तृतीय विभक्ति बहुवचन का प्रयोग हुआ है, अर्थात संतों के समम, यह अव्यय पद है। समम का तात्पर्य होता है समान, इसके अर्थ में इव संस्कृत में प्रयोग किया जाता है। और सदा, सदा का तात्पर्य होता है, सदा भी क्या है, एक अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है हमेशा या सदैव, नित्य। तो त्वक शाखा पत्र मूलैश्च, देखिए यहां अंतिम पद जो आया है सद्भिः समम सदा, वृक्षाः सद्भिः समम सदा। वृक्ष जो हैं, सज्जनों के समान ही सदैव होते हैं। कैसे होते हैं? उपकुर्वन्ति प्रत्यंगई रूप कुर्वन्ति, अपने प्रत्येक अंगों से। चाहे हम फल की बात करें, फूल की बात करें, या विभिन्न शाखाओं की बात करें, या उसके जड़ की बात करें, तना की बात करें, इन सभी अंगों से वृक्ष जो हैं संतों के समान समस्त जगत का कल्याण करते हैं, अर्थात समस्त जगत पर ये उपकार करते हैं। प्रत्यंगई रूप कुर्वन्ति, अर्थात सभी अंगों से वृक्ष सज्जनों के समान सदैव उपकार करते हैं। किन किन अंगों से? त्वक अपनी त्वचा से, अपनी छाल से, शाखा अपनी विभिन्न शाखाओं से, डालियों से, पत्र विभिन्न पत्तों से, मूलैश्च और अपने मूलों से, अर्थात जड़ से। जैसे कंद मूल फल कहते हैं ना, तो जो कंद होते हैं या जो जड़ होते हैं, वृक्ष, हम यदि औषधि की बात करें, यदि हम आयुर्वेद की बात करें, तो आयुर्वेद में जितने वृक्ष हैं या जितने पादप हैं, उनके सभी अंगों का किसी न किसी औषधि के रूप में उपयोग किया जाता है, उपयोग उसमें मिलता है, बताया गया है। पुष्प, फल और उसके रस जो होते हैं, जिसको हम रस भी कहते हैं या गोंद कहते हैं या दूध कहते हैं, ये सभी क्या है? ये उन पादपों के, उन वृक्षों के रस ही हैं। तो इन सभी से, अपनी छालों से, अपनी शाखाओं से, अपने पत्तों से, अपने जड़ से, अपने पुष्प से, अपने फल से और अपने रस से, अर्थात सभी अंगों से वृक्षाः, वृक्ष जो हैं वे सद्भिः समम, संतों के समान सदैव क्या करते हैं? उपकुर्वन्ति, अर्थात उपकार करते हैं। उपकुर्वन्ति कहते हैं तो उप जो है इसमें उपसर्ग है, क्री धातु है और लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। उपकुर्वन्ति उपकार करते हैं, यह इसका तात्पर्य हुआ। देखिए, वृक्ष जो है किस तरह से उपकार करते हैं, इसके विषय में बात की। संतों के समान कहा गया। संतों के समान कैसे? जैसे आप महर्षि दधीची का नाम आपने सुना है। जब देवासुर संग्राम हो रहा था और देवताओं का राजा इंद्र दैत्यों से पराजित हो रहे थे, या कहें कि उन्हें परास्त नहीं कर पा रहे थे, तब वे ब्रह्मा जी के पास पहुंचते हैं और ब्रह्मा जी से वे सहायता मांगते हैं। तब ब्रह्मा जी इंद्र को कहते हैं कि मेरे पास आने की आवश्यकता नहीं है। धरती पर ही महर्षि दधीची हैं। तुम उनके पास जाओ और उनकी अस्थियों से वज्र का निर्माण करो और उस वज्र से फिर उस दैत्य का संहार करो। ब्रह्मा जी के द्वारा इंद्र को इस तरह से कहे जाने पर इंद्र ने ब्रह्मा जी को प्रणाम किया और वहां से महर्षि दधीची के पास आए। उन्हें प्रणाम कर अपनी समस्याएं बताई और उन्होंने कहा कि दैत्यों का संहार आपकी अस्थियों से हो सकता है, ऐसा ब्रह्मा जी ने मुझे उपदेश दिया है। तो महर्षि दधीची संत थे, ऋषि थे, मुनि थे, तो इसलिए और उनका आप सभी जानते हैं ऋषि मुनियों का जीवन जो होता है वो प्राणी मात्र के कल्याण के लिए होता है। तो उन्होंने कहा यदि मेरी अस्थियों से तुम्हारी समस्या का समाधान हो सकता है तो ठीक है, मैं तुम्हें अपने शरीर की अस्थियां देता हूं। ऐसा करके वे अपने शरीर छोड़कर परमलोक को चले गए। फिर उनकी अस्थियों से इंद्र ने वज्र का निर्माण किया और दैत्य का समूल नाश किया। तो जिस तरह से संत जो हैं परोपकारी होते हैं, उसी तरह से वृक्ष भी अपनी समस्त शाखाओं से, समस्त अंगों से कल्याण के कार्यों में लगे रहते हैं। अर्थात वृक्ष जो हैं हमारे लिए संतों के समान ही हैं। प्यारे बच्चों, अभी यह जो श्लोक हमने पढ़ा, अध्ययन किया, इसके आधार पर कुछ प्रश्न भी पूछे जाते हैं। जैसे अस्मिन् श्लोके कर्ता पदम किमस्ति? तो अस्मिन् श्लोके कर्ता पदम अस्ति वृक्षाः। फिर दूसरा प्रश्न पूछा जा सकता है, पादपाः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही। तो पादपाः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति वृक्षाः। एक प्रश्न और बनता है, वृक्षाः इति पदस्य क्रियापदम किम अस्ति? उत्तर क्या होगा? वृक्षाः इति पदस्य अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त क्रियापदम अस्ति उपकुर्वन्ति, अर्थात उपकार करते हैं। इव इति पदस्य समानार्थम किम पदम प्रयुक्तम? तो इव इति पदस्य समानार्थ पदम समम इति अस्मिन् श्लोके प्रयुक्तम। कुसुमम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो कुसुमम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति पुष्पम। तो इस तरह से श्लोक से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यह भी कहा जा सकता है कि अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त अव्यय पदम चिनुत, अर्थात इस श्लोक में जो अव्यय पद प्रयुक्त हुए हैं उनका चयन कर लिखिए। तो आपको यह जानना होगा कि कौन-कौन से अव्यय पद हैं। जैसे एक अव्यय पद है प्रति, लेकिन यह मूल रूप में नहीं, यह क्या है, संधि युक्त रूप में है। प्रत्यंग रूप कुर्वन्ति, यह जो शब्द आया है इसमें प्रति यह अव्यय पद है, तो प्रति यह अव्यय पद है। इसी तरह से समम, समम का तात्पर्य होता है समान, यह भी क्या है, अव्यय पद है। और सदा, यह भी अव्यय पद है। इस तरह से इस श्लोक में प्रयुक्त जो विभिन्न अव्यय पद हैं इनको आपको पहचानने के लिए कहा जा सकता है। तो इस तरह से आप इसकी पहचान कर सकते हैं। प्रति, समम, सदा इति पदानि अस्मिन् श्लोके अव्यय पदानि सन्ति इति। अगला श्लोक है केषाञ्चिदपि वस्तूनां गम्यते संगिना गुणः वैद्य नापित हंत्रीणां हस्तेषु छुरिका यथा। सबसे पहले केषाञ्चिदपि, केषां धनचित धन अपि, ये संधि विच्छेद होगा। केसाम धन चित, यहाँ व्यंजन संधि। इसी तरह से चित धन अपि, यहाँ भी व्यंजन संधि। केसाम जो शब्द बनता है यह इसका मूल शब्द है किम। किम शब्द का नपुंसक लिंग और पुल्लिंग षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप बनता है केसाम, और इसका तात्पर्य होता है किसी भी, किसी का। तो केसान चित, चित जो है क्या है, चित जो है ये अनिश्चयवाचक अव्यय पद है। अपि, अपि का तात्पर्य होता है भी, यह भी, यह अव्यय पद है। वस्तु नाम, वस्तु मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है वस्तु का या वस्तुओं का। गम्यते, गम्य गम्यते का तात्पर्य होता है जाता है। गम धातु है और यह आत्मनेपद का रूप है। लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। गम धातु आत्मनेपद लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। गम्यते अर्थ होता है जाता है। संगिना, यहां संगति से तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ, तृतीय विभक्ति एक वचन। गुण अर्थात गुण या स्वभाव या विशेषता। वैद्य नापित हंत्रिणाम, वैद्य मतलब चिकित्सक, नापित अर्थात नाई, हंत्रिणाम हत्यारा। वैद्य चिकित्सक, नापित नाई, हंत्रिणाम हत्यारा। हस्तेषु हाथों में, छुरिका, छुरी का मतलब छुरी या चाकू या जैसे कैंची, ये सभी क्या कहलाता है? ये सभी को छुरिका कहा जाता है। यथा, यथा का मतलब होता है जैसे, यह अव्यय पद है। केषांचिद केषांचिदपि वस्तूनां गम्यते संगिना गुणः, किसी भी वस्तु का गुण उसके संग वाले से समझा जाता है। अर्थात कोई भी वस्तु यदि जिस व्यक्ति के हाथ में हो उसके अनुसार उस व्यक्ति का कार्य समझा जाता है। अर्थात किसी वस्तु को किसी भी व्यक्ति के हाथ में देखकर यह सहज अनुमान लगाया जा सकता है कि वह व्यक्ति कौन है, कैसे। यथा जैसे वैद्य, जो चिकित्सक होता है उसके हाथ में यदि छुरी है, जो चिकित्सा करने वाला है उसके हाथ में यदि छुरी है, तब वो क्या करेगा, उसका वो सदुपयोग करेगा।
उसको देखकर पता चल जाता है कि हाँ ये छुरी जो है किसका है, यह चिकित्सक का है। उस छुरी का उपयोग कैसा होगा, उस वैद्य के हाथ में देख, छुरी को देख करके यह सहज अनुमान लगाया जा सकता है कि इसका उपयोग जो है सदुपयोग किया जाएगा, अच्छे कार्य में इसका उपयोग किया जाएगा। और इसी तरह से यदि वही छुरी या वही चाकू किसी नाई के हाथ में हो, तब उसके स्वभाव को जाना जा सकता है। और इसी तरह से वह चाकू या वह छुरी किसी हत्यारे के हाथ में हो, देखिए छुरी वही है, वही छुरी एक वैद्य के हाथ में है, वही छुरी नाई के हाथ में है और वही छुरी एक हत्यारे के हाथ में है। छुरी एक, जैसे हम व्यक्ति को बदलते हैं उसके अनुसार से उस छुरी का जो कार्य है वह बदल जाता है। अर्थात वस्तु को जो धारण करता है, धारण करने वाला है, उसके अनुसार से उस वस्तु का गुण पता चलता है। इसलिए कहा गया कि सांचिदपि वस्तुनाम गम्यते संगिना गुणः, किसी भी वस्तु का गुण उसके संग वाले से समझा जाता है, अर्थात वस्तु के धारणकर्ता पर निर्भर करता है। जैसे छुरी का गुण या छुरी का उपयोग वैद्य के हाथ में हो, नाई के हाथ में हो या हत्यारे के हाथ में हो, तो किसके हाथ में है यह देखकर उस छुरी का क्या उपयोग है यह पता चल जाता है। तो जैसे छुरी का गुण उपयोग करने वाले वैद्य, नाई और हत्यारे के हाथ में देखकर ही पता चल जाता है। यहां श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे गुणः इति पदस्य पर्याय पदम लिखत, गुण का पर्याय पद लिखिए। तो गुणः इति पदस्य पर्याय पदम अस्ति विशेषता। हस्तेषु इति पदस्य विलोम पदम लिखत, अर्थात हस्तेषु हाथों में, हिंदी में अर्थ होता है इसका, इसका विलोम पद लिखिए। तो हस्तेषु का विलोम पद क्या होगा? हाथ का विलोम क्या होता है? हाथ का विलोम होता है पैर। तो हस्त मतलब हाथ, और इसमें सप्तमी विभक्ति बहुवचन का प्रयोग हुआ है। तो ऐसे ही हाथ का विलोम होता है पैर। पैर को क्या कहा जाता है? पैर को संस्कृत में कहा जाता है पाद। तो पादेशु, जैसे हस्त से हस्तेषु, वैसे ही पाद से पादेशु।
ऐसा करेंगे। चिकित्सकः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, चिकित्सकः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति वैद्यः। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से श्लोक से संबंधित कुछ प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, इनके लिए आपको तैयार रहना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है यच्छक्यं ग्रसितुं सस्तं ग्रस्तं परिणमेच्च यत् हितं च परिणामे यत् तद् यत्ताद्यं भूतिमिच्छता। यच्छक्यं संधि पद है, यत् धन शक्यम इति यत् यच्छक्यम, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। जो वस्तु ग्रसितुम खाई जा सके या जो वस्तु खाने योग्य हो, सस्तम खाने पर, ग्रस्तम भली भांति पच सके, परिणमेच्च परिणमेत धन च, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। और पच जाने पर यत, यत यह अव्यय पद है, आ, यत, यत का तात्पर्य होता है जो, हितम, हितम का तात्पर्य होता है कल्याण, च, च यह अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है और, परिणामे अर्थात परिणाम, यत्ताद्यम, यत, यत्ताद्यम, यत धन तत् धन आद्यम, यत का मतलब होता है जो, तद का मतलब होता है वह, आद्यम वस्तु, भूतिमिच्छता, भूति कहते हैं कल्याण को या ऐश्वर्य को, इच्छता इच्छा करने वाले को। यच्छक्यम ग्रसितुम सस्तम, जो वस्तु खाई जा सके, और सस्तम ग्रस्तम खाने पर भली भांति पच सके, परिणमेच्चयत और जो पच जाने पर हितम च परिणामे हितकारक हो, यत्ताद्यम भूतिमिच्छता ऐश्वर्य की या कल्याण की इच्छा करने वाले व्यक्ति को, यत तद आद्यम उस व्यक्ति को जो व्यक्ति कल्याण की इच्छा करने वाला है, अपना हित चाहने वाला जो व्यक्ति है, उसको तद आद्यम उसको वही वस्तु खाना चाहिए। कौन सी वस्तु खाना चाहिए? ऐसी वस्तु खाना चाहिए जो खाई जा सके। एक दूसरी बात, खा तो लिया जाए लेकिन खाने के बाद वो भली भांति पचना चाहिए।
अर्थात हमारे शरीर में लगना चाहिए। हम खा तो लिए लेकिन वो पच नहीं रहा है, तब क्या ऐसा खाना हमारे लिए लाभकारी होगा? नहीं। तो इसलिए कहा गया यच्छक्यम ग्रसितुम सस्तम ग्रस्तम परिणमे च यत्, जो वस्तु खाई जा सके और खाने पर भली भांति पच सके। हितम च परिणामे, और पच जाने पर जो हितकारक हो, कल्याणकारक हो, अर्थात स्वास्थ्य में लगने वाला हो। यत् तद आद्यम भूतिमिच्छता, तो ऐसा जो कल्याण की इच्छा करने वाला व्यक्ति है उसको वही वस्तु खाना चाहिए, अर्थात न खाने योग्य भोजन हमें नहीं करना चाहिए और ऐसा भोजन नहीं करना चाहिए जो न पचे या सरलता से न पचे, ऐसी वस्तुओं को खाने से हमें बचना चाहिए। कल्याणम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। उत्तर क्या होगा? तो कल्याणम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति हितम। ऐश्वर्यम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? तो ऐश्वर्यम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति भूतिम। अगला श्लोक है अनंत पारं किल शब्द शास्त्रं स्वल्पं तथायुर्बहवश्च विघ्ना। सारं ततो ग्राह्यमपास्य फल्गु हंसैर्यथा क्षीरमेवाम्बुमध्यात्। इस श्लोक में शब्द शास्त्र की महिमा बताई गई है और साथ ही सार तत्वों को हमें ग्रहण करना चाहिए, इसकी शिक्षा दी गई है। और इसकी शिक्षा हमें हंस के माध्यम से, हंस के साथ तुलना करके बताया गया है। हंस का जो गुण होता है, हंस जो जिस तरह से सार चीज़ों को ग्रहण करता है और व्यर्थ की चीज़ों को छोड़ देता है, इसी तरह से हमें भी अध्ययन करना चाहिए। यदि हम शास्त्रों की बात करें तो शास्त्र अपार हैं, शास्त्रों में निहित ज्ञान अपार है। हम सभी शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते हैं, करना भी चाहें तो हमारा यह जो अवस्था है, आयु है, यह कम पड़ जाता है।
कहा गया है, अनंत पारम किल शब्द शास्त्रम। हम तो शास्त्रों की बात कर रहे हैं, अरे शास्त्रों को तो छोड़िए, यदि आप शब्द शास्त्र को ही देखें, शब्द शास्त्र कहा जाता है व्याकरण को। महर्षि पाणिनि से पहले जो व्याकरण होता था उसको शब्द शास्त्र कहा जाता था। इसलिए कहा गया कि यदि हम किसी भाषा को अध्ययन करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें व्याकरण की जानकारी आवश्यक है, और उस व्याकरण को जानना चाहें तो वह व्याकरण भी अथाह है और उस व्याकरण के आधार पर फिर विभिन्न शास्त्रों की रचना की गई है। तो इस तरह से यदि हम विभिन्न शास्त्रों का तात्विक दृष्टि से अध्ययन करना चाहें तो इसके लिए हमें व्याकरण को समझना होगा। और व्याकरण कैसा है? ये व्याकरण भी अनंत है। यह जन्म जो है कम पड़ जाएगा इसका अध्ययन करने के लिए। तब ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? ऐसी स्थिति में जो सार सार बातें हैं उन्हें हमें ग्रहण करना चाहिए। कहा गया अनंत पारम किल शब्द शास्त्रम। अनंत पारम, यह शस्त्र, यह शास्त्र जो है वो कैसा है? इसका पार पाना लगभग संभव नहीं है। इसलिए या कहें कि इस शास्त्र का कोई पार या कोई सीमा निश्चित नहीं है। किल, किल यह अव्यय पद है, अनिश्चय सूचक अव्यय पद है। तो अनंत पारम किल शब्द शास्त्रम, यह शब्द शास्त्र जो है, यह व्याकरण का जो ज्ञान है, इसका कोई और छोर नहीं है। स्वल्पम तथायुर बहवश्च विघ्नाः, और मनुष्य की जो अवस्था है, आयु है, वो कैसी है? वो कम है। और इस कम आयु वाले जीवन में हम संपूर्ण व्याकरण शास्त्र का अध्ययन नहीं कर सकते हैं। तथायुर बहवश्च, यह संधि पद है। तथा धन आयु धन बहवः धन च। तथा धन आयु, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग है। आयु धन बहवः, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग है। बहवः धन च, यहाँ भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो तथा तथायुर बहवश्च, और आयु कैसी है? वो कम है। स्वल्पम सुधन अल्पम इति स्वल्पम, स्वल्पम सुधन अल्पम इति स्वल्पम, इसका तात्पर्य होता है थोड़ा या कम। तथायुर बहवश्च, तथा यह अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है, यह संयोजक पद कहलाता है। और इसका तात्पर्य होता है, या कहें कि तथा जो है संयोजक वाचक अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है और। स्वल्पम तथा आयुर्बहवश्च, और आयु जो है वो कैसा है? वह कम है। बहवश्च विघ्नाः, विघ्न कैसे हैं?
जो बहवह अर्थात जीवन कम है और इस जीवन में अनेक विघ्न हैं, अर्थात विघ्नों की बहुलता है। बहवह शब्द कैसे बनता है? बहु शब्द है और इसका प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। जैसे गुरु का बहुवचन रूप बनता है गुरवः, गुरु गुरु गुरवः, इसी तरह से बहु बहु बहवः। तो बहुत अधिक हैं। क्या? विघ्नाः, विघ्न जो है वो बहुत अधिक हैं, जीवन कम है, आयु कम है, और यह शब्द शास्त्र, यह व्याकरण का ज्ञान है वो कैसा है? यह अनंत है, इसका पार पाना संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि मनुष्य की आयु कम है और इस छोटी कम आयु वाले जीवन में विघ्न बहुत अधिक हैं। ऐसी स्थिति में यदि हम शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं तब कौन सा रास्ता है, कौन सा मार्ग है जिससे हम शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं? कहा गया सारं ततो, इसलिए सार को ग्रहण करना चाहिए। सारं ततो ग्राह्यम, इसलिए उसमें से जो अनंत शास्त्र हैं उसमें से हमें जो सार सार है, सारं ततः, सारम धन ततः इति, हाँ देखिए यहाँ पर सारम धन ततः धन ग्राह्यम धन अपास्य, सारम धन ततः यहाँ पर व्यंजन संधि, और ततः धन ग्राह्यम यहाँ पर विसर्ग संधि, ग्राह्यम धन अपास्य यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। इस तरह से हंसैर यथा, हंसैः धन यथा, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। आगे हम देखते हैं क्षीर मीवाम्बु मध्यात, क्षीरम धन इव धन अम्बु मध्यात, क्षीरम धन इव यहाँ पर व्यंजन संधि, इव धन अम्बु मध्यात यहाँ पर पूर्व रूप स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो सारं ततो ग्राह्यम, इसलिए देखिए शास्त्र अपार है, आयु कम है, विघ्न बहुत अधिक है, ततो इसलिए उस शास्त्र में से, उन शास्त्रों में से ग्राह्यम ग्रहण करना चाहिए। किसको? सारम, जो सार सार बातें हैं इनको हमें ग्रहण करना चाहिए। अपास्य फल्गु, और जो सारहीन है, जो मुख्य नहीं है, जो व्यर्थ है या जिनका ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक नहीं है, ऐसे तत्वों को, ऐसे भाग को फल्गु छोड़ देना चाहिए।
किस प्रकार छोड़ देना चाहिए? उसी प्रकार छोड़ देना चाहिए। हंसैर यथा, हंस के समान उन व्यर्थ की चीजों को, जो सारहीन चीजें हैं, उनको हंस के समान हमें छोड़ देना चाहिए। हंस के समान कैसे? हंस की क्या विशेषता है आप सब जानते हैं। हंस के सामने यदि पानी मिला हुआ दूध किसी पात्र में दे दिया जाए, हंस को किसी पात्र में पानी मिला हुआ दूध दे दिया जाए, तब वो क्या करता है? हंस उस पानी मिले हुए दूध में से केवल दूध दूध को ग्रहण करता है और पानी को छोड़ देता है। इसी प्रकार हमें जो शास्त्र हैं उन शास्त्रों में से जो सार सार बातें हैं इन्हें ग्रहण करना चाहिए और व्यर्थ की बातों को या सारहीन तत्वों को हंसों के समान छोड़ देना चाहिए। कैसे छोड़ देना चाहिए? क्षीर मीवाम्बु मध्यात, पानी मिले हुए दूध में से जिस तरह से हंस दूध अर्थात सार को ग्रहण करता है और पानी को छोड़ देता है, इसी तरह से शास्त्र में से सार सार बातों को हमें ग्रहण करना चाहिए और सारहीन तत्वों को छोड़ देना चाहिए।